नमस्कार दोस्तों, मैं हूं चंदन कुमार, आपको स्वागत करता हूं INDIAN GK GURU YouTube channel पर। आप सभी जानते हैं हमारे भारत के लिए एक बहुत बड़ी खुशी खबर है कि RAM MANDIR का कार्य शुरू होने जा रहा है। हमारी कोई साल का इंतज़ार खत्म हो चुका है। आज हम इस RAM MANDIR के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जानेंगे जो सभी एग्जाम के लिए काफ़ी गुरुत्वपूर्ण है। आज का पहला question, which of the following place is build Lord Raman temple? Bharat के किस स्थान पर प्रभु श्री रामचंद्र का मंदिर निर्माण किया जाएगा? सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी, अयोध्या पर प्रभु श्री राम का मंदिर निर्माण किया जाएगा, क्योंकि अयोध्या ही प्रभु श्री रामचंद्र का रामचंद्र का जन्म स्थान है। अयोध्या के नॉर्थ पार्ट में प्रभु श्री राम का मंदिर निर्माण किया जाएगा। ये वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अयोध्या का नॉर्थ पार्ट में आप याद रखेंगे। Next, Ayodhya is situated in which river basin? Ayodhya नगरी किस नदी के किनारे पर अवस्थित है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी, अयोध्या सरयू नदी के किनारे पर अवस्थित है। ये बात वेरी इंपॉर्टेंट है। Next, who is known as the architecture of Lord Ram temple? प्रभु श्री राम मंदिर का वास्तुकार कौन है? सही उत्तर option number B, Chandrakant Sompura प्रभु श्री राम मंदिर का वास्तुकार है। Very important question friends. Next question, when our PM Narendra Modi laid the foundation stone of Ram temple? प्रभु श्री राम मंदिर का फाउंडेशन स्टोन हमारे पीएम नरेंद्र मोदी किस दिन किस दिन स्थापना किया? सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, फाइव अगस्त दो हज़ार कोड़िए को हमारा पीएम प्रभु श्री राम मंदिर का फाउंडेशन स्टोन प्रतिष्ठा किया। Next question, the height of Ram Mandir will be? Ram Mandir का ऊंचाई कितने कितने ऊंचाई हो गया होगा? सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी, प्रभु श्री राम मंदिर का ऊंचाई एक सौ इकसठ फुट होने वाला है। पहली बार एक मैप प्रस्तुत किया जाए था उन्नीस सौ नब्बे में। इस उन्नीस सौ नब्बे के मैप में अनुसार प्रभु श्री राम मंदिर की ऊंचाई एक सौ इकचालीस फुट होने वाला था, लेकिन एक नई मैप न्यू मैप प्रस्तुत किया जिसमें एक सौ इकसठ फुट राम प्रभु श्री राम मंदिर का ऊंचाई बढ़ाकर कर दिया है। Next question, how many pillars will build in Ram Mandir? प्रभु श्री राम के मंदिर में कितने स्तंभ बना जाएगा? सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी, तीन सौ साठ स्तंभ बना जाएगा, लेकिन पुराने मैप के अनुसार दो सौ बारह स्तंभ होने वाला था, लेकिन अभी न्यू मैप में तीन सौ साठ स्तंभ बना जाएगा। Next question, which company will build the temple of Lord Ram? प्रभु श्री राम के मंदिर को कौन सा कंपनी बनाने के लिए टेंडर दिया गया है? सही उत्तर option number A, Larsen and Toubro. Larsen and Toubro company ने प्रभु श्री राम मंदिर का टेंडर टेंडर दिया गया है। Next question, Which of the following is correct statement about Ram Mandir? प्रभु RAM MANDIR के बारे में कौन सा बात सही है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी, सभी बात सही है। पहली बात क्या, कॉस्ट वैल्यू डिसाइडेड 300 करोड़। प्रभु श्री राम मंदिर के निर्माण के लिए 300 कोटि का खर्च आकलन किया गया है। टेकन 3.5 इयर्स बिल्डिंग। दूसरी बात, ये मंदिर बनाने के लिए साढ़े लगभग साढ़े तीन वर्ष लगेगा, ये डेट स्थिर किया गया है। Next point, 5 domes and 3 floors made. प्रभु श्री राम के मंदिर में पाँच, 5 डोम्स एंड 3 फ्लोर्स बना जा सकता है। Next, Ram Mandir will build in how many acres of land. प्रभु श्री राम की मंदिर कितनी एकड़ जमी पर बना, बनाया जा गया, बनाया गया? सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी, प्रभु श्री राम का मंदिर 2.77 एकड़ जमी पर बना जाएगा, बना जाएगा। लेकिन जो डिस्प्यूट चल रहा था RAM MANDIR एंड बाबरी मस्जिद के बारे में, इसमें बाबरी मस्जिद को 5 एकड़ जमी दिया गया है, लेकिन RAM MANDIR के लिए 2.77 एकड़ जमी को जमी दिया गया है। Next, who was the chief justice at the time of Janmabhoomi and Babri Masjid dispute? जब सुप्रीम कोर्ट में चला था बाबरी मस्जिद एंड राम जन्मभूमि के बारे में, इस न्याय सुना, सुनाने के समय कौन भारत का मुख्य जज था? सही उत्तर option number B, Ranjan Gogoi. Ranjan Gogoi साहेब, साहेब जी के समय में इस ऐतिहासिक राय सुना, सुना गया है। Next question, who was, who was the other four जजेस of with Ranjan Gogoi with this dispute? Ranjan Gogoi, sorry friends, Ranjan Gogoi no Gogoi, এটা जी हब। Who was the other four जजेस of with Ranjan Gogoi with this dispute? इस, इस न्याय, इस केस पर न्याय सुनाने वाला मुख्य जज रंजन गोगोई साहब थे और उसके साथ और 4 जज थे। वो कौन है? वो 4 जज है S A Bobde, D Y Chandrachud, Ashok Bhushan, Abdul Nazeer. इस 4 जन और रंजन साहब को रंजन साहब को मिलाकर 5 जन का एक खंडपीठ गठित किया जाता है, किया गया था। और इस फाइव खंड, फाइव मेंबर्स खंडपीठ ने प्रभु श्री राम के केस को फैसला सुना, सुनाए थे। Next, on which day final result of Ayodhya and Babri Masjid decide by Supreme Court? कौन सा बाबरी मस्जिद एंड अयोध्या के RAM MANDIR के बारे में सुप्रीम कोर्ट में फाइनल रिजल्ट प्रकाश किया? सही उत्तर option number A, nine number, nine November 2019 को इस केस का फाइनल रिपोर्ट आया, लेकिन 5 अगस्त 2020 को RAM MANDIR का शिलान्यास हुआ। इस दो डेट वेरी इंपॉर्टेंट है सभी एग्जाम के लिए, याद रखिए friends. Next, who was the president of Shri Ram Janmabhoomi trust? जो राम जन्मभूमि ट्रस्ट बनाया गया था, इस ट्रस्ट में कौन सा प्रेसिडेंट था? सही उत्तर option number A Nitya Gopal Das. Nitya Gopal Das को श्री राम जन्मभूमि ट्रस्ट के प्रेसिडेंट रूप में चुना गया है, चुना गया था है। नेक्स्ट श्री चंद्र श्री चंपत राय को जनरल सेक्रेटरी बना है और गोविंद देव एंड गिरजो महाराज को ट्रेजरी दायित्व मिला है श्री राम जन्मभूमि ट्रस्ट में। Next question, which year demolition of Babri Masjid in Ayodhya? इस वर्ष अयोध्या में बाबरी मस्जिद को बाबरी मस्जिद को नष्ट नष्ट कर दिया जाता है। सिक्स दिसंबर उन्नीस सौ बयानबे, सिक्स दिसंबर उन्नीस सौ बयानबे को बाबरी मस्जिद को नष्ट किया गया था। Next question, who and whom first suit filed to Ayodhya में राम टेम्पल को बनाने के लिए पहली बार कौन अपना राय रखा था? सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए रघुवर दास। अठारह सौ पंचासी ख्रीष्टाब्द में रघुवर दास ने RAM MANDIR अयोध्या में बनाने के लिए अपना बात रखी थी। इसके पहले अयोध्या में RAM MANDIR थे, लेकिन बाबर जब भारत आए, भारत शासन करे पंद्रह सौ अट्ठाईस ख्रीष्टाब्द में RAM MANDIR को तोड़कर इसमें बाबरी मस्जिद बनाया है, लेकिन फिर से इस स्थान पर RAM MANDIR बनने जा गया, बनने जा रहा गया, जा रहा है। ये धन्यवाद फ्रेंड्स। इसी तरह न्यू एजुकेशनल वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिए। Thank you.